भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेला जा रहा दूसरा टेस्ट मैच बिल्कुल निर्णायक मोड़ पर खड़ा है, जहां साउथ अफ्रीका की टीम ने 240 के लक्ष्य का पीछा करते हुए खेल रोके जाने तक दो विकेट खोकर 118 रन बना लिए हैं। यहां से साउथ अफ्रीका को जीत के लिए अभी भी 122 रन बनाने हैं, जबकि दूसरी तरफ़ भारत को मुकाबला जीतने के लिए आठ विकेट की दरकार है। ऐसे में जब भी खेल शुरू होगा, दोनों ही टीमें मैच जीतने के लिए एड़ी चोटी का ज़ोर लगा देंगी। अब मैच भारत जीते या साउथ अफ्रीका, जोबर्ग में इतिहास बनना तय है। खासतौर से भारत के लिए तो ये एक ऐसा रिकॉर्ड हो जाएगा जो आज से पहले कभी नहीं हुआ है। आखिर क्या कहते हैं आंकड़े और क्या है इतिहास, इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी। भारतीय टीम के लिए जोहान्सबर्ग का मैदान काफ़ी लकी रहा है। अफ्रीकी सरजमी पर यह इकलौता ऐसा मैदान है जहाँ टीम इंडिया ने आज तक एक भी टेस्ट मैच नहीं गंवाया है। अभी चल रहे मुकाबले से पहले भारतीय टीम ने जोबर्ग में पाँच टेस्ट मैच खेले थे और इनमें से तीन मुकाबले ड्रॉ कराए और दो मैच अपने नाम किए। इससे पिछले दौर पर भी भारतीय टीम ने जब साउथ अफ्रीका में सीरीज़ दो एक से गंवाया था, तब भी जोहान्सबर्ग की एक चैलेंजिंग विकेट पर टीम इंडिया सीरीज़ का आखिरी टेस्ट मैच जीतने में कामयाब रही थी। ऐसे में भारतीय टीम के लिए वैंडरर्स में कभी ना हारने का रिकॉर्ड बरकरार रखने के लिए टीम इंडिया को दूसरा टेस्ट मैच जीतना बेहद ज़रूरी हो गया है। उधर अफ्रीका की टीम अगर 240 रन बनाने में कामयाब हो गई तो टीम इंडिया के वैंडरर्स में अजेय रहने का सिलसिला तो टूटेगा ही। साथ ही साथ इस ग्राउंड पर मेजबान टीम की यह सबसे बड़ी रन चेज हो जाएगी। इससे पहले अफ्रीका ने जोहान्सबर्ग में सबसे ज़्यादा 217 रन चौथी पारी में बनाए हैं। लेकिन अगर भारतीय गेंदबाज बचे हुए 122 रनों के अंदर मेजबान टीम के बाकी आठ विकेट निकालने में कामयाब हो गए तो न केवल जोहान्सबर्ग में अपनी जीत का रिकॉर्ड बरकरार रखेंगे, इसके अलावा पहली बार दक्षिण अफ्रीका की धरती पर सीरीज़ जीतने का करिश्मा भारतीय टीम कर जाएगी। और अगर ऐसा हुआ तो भारत पहला एशियाई देश बन जाएगा जिसके नाम सेना कंट्रीज़ यानी साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में जाकर टेस्ट सीरीज़ जीतने का वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज हो जाएगा। लेकिन ऐसा करने के लिए भारत को तीन साल पहले का इतिहास दोहराना होगा। आपको बता दें कि भारत और अफ्रीका के बीच अभी चल रहे जोहान्सबर्ग टेस्ट में बिल्कुल वैसी ही चीज़ें घट रही हैं जो आज से तीन साल पहले भारत के दक्षिण अफ्रीका दौरे पर घटी थी। तब 2018 में टीम इंडिया ने वैंडरर्स स्टेडियम में खेलते हुए साउथ अफ्रीका के सामने जीत के लिए 241 रनों का लक्ष्य दिया था। उस वक्त मेजबान टीम ने चौथे दिन का खेल पूरा होने तक एक विकेट खोकर 124 रन बना लिए थे। लेकिन पाँचवें दिन मोहम्मद शमी की घातक गेंदबाजी के सामने साउथ अफ्रीका की पूरी की पूरी पारी ताश के पत्तों की तरह बिखर गई थी। सिर्फ़ टीम के ओपनर डीन एल्गर एक छोर पर डटे हुए थे। भारत ने मात्र 177 पर विरोधी टीम को समेट दिया था और तिरसठ रनों से मुकाबला जीतने में कामयाब रही थी। फ़िलहाल इस टेस्ट मैच की बात करें तो खेल के तीसरे दिन के बाद बिल्कुल वैसे ही मेजबान टीम काफ़ी मज़बूत स्थिति में है। उन्होंने दो विकेट पर 118 रन बना लिए हैं और इस मैच में भी मेजबान टीम के कप्तान एल्गर छियालीस रन बनाकर नाबाद चल रहे हैं। ऐसे में भारतीय टीम को उम्मीद बिल्कुल नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि यहाँ से भी मुकाबला जीता जा सकता है। चौथे दिन बारिश होने के कारण वांडरर्स की पिच बल्लेबाजी के लिए और मुश्किल हो जाएगी और हालात फिर से बदल सकते हैं और एक बार फिर 2018 की कहानी रिपीट हो सकती है। देखना दिलचस्प होगा कि क्या भारतीय गेंदबाज यहाँ से खेल के पलटने में कामयाब हो पाएँगे या नहीं, क्योंकि ऐसा हुआ तो एक ऐसा इतिहास बन जाएगा जिसे भारतीय क्रिकेट हिस्ट्री में वर्षों तक याद रखा जाएगा। दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, क्या भारतीय टीम जोहान्सबर्ग में अपने जीत का रिकॉर्ड बरकरार रखने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे YouTube channel Cricket In India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।